वेल्कम टो Academic Lens गाइस हम डिसकस करने वाले हैं Series 2 जिसमें आपका महअअरत मीरत हो स्रीस में जो Questions उनको हम Discussions करेंगे तो इसमें आपकी стор待 63 Questions उनको आपको क्या है आज करना है तो कैसे Questions करेंगे वो इस Video हम देखेंगे और इसमें जो है ओल chapters की जो Questions को была with अपने question पर तो देखिए सबसे पहले आते हैं अपने first question पर first question क्या है तो देखिए first question है आपका which type of force acting on a body bring it into motion और किस टापका force जो है motion में लेके आएगा तो देखिए यह दिया आपसे हम बात करें अगर motion की बात की जा रही है कि किस टापका force के motion के लिए responsible है तो देखिए आपको दे रहा है कि balanced या फिर unvalanche force या आपका balanced unvalanche तो देखिए जब force आपका unvalanche condition में होगा तो फिर body में क्या होगा motion होने लगेगा body में motion होने के लिए responsible factor है वो है आपका unvalanche force तो यह आपका एक correct answer हो जाएगा अब हम दिख लेते हैं next question तो देखिए next question है आपका when a marvel rolls down a inclined plane its velocity increases मतलब एक आपके पास marvel है वो roll करता है down direction में और कैसा plane है inclined plane मतलब एक inclined plane है उस पर जो roller है वो क्या है downward direction move कर रहा है तो कह रहा है its velocity increases तो इसका जो velocity होगा वो आपका क्या करेगा increase करेगा तो आपसे कहाए the unvalanche force acting on the marvel is तो जो unvalanche force है वो किस type का होगा वो आपका frictional force होगा या आपका force of gravity होगा या फिर आपका gravitational force होगा या फिर none of these होगा तो देखिए जब body जो यह आपकी body है जब यह rolls down करेगी अगर कोई body rolls down करती है तो उस पर जो force apply होता है वो उस होता है due to gravity तो जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा force of gravity तो इस तरहीके से आप पांसर कर सकते हैं अब हम देख लेते हैं next question question number three तो रही question number three है law of inertia is जो law of inertia वो क्या है न्यूटन के first law पर वेसिस है यह second law पर वेज़ड है यह थर्ड लोपर वेजड है यह आपका gravitation पर वेजड है तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि question number four तो देखिए question number four आपसे कह रहा है the condition for a body to be translatory motion मतलब कह रहा है condition बताओ जिसमें जो body वो translatory motion में होगा आगे कहा है translatory motion equilibrium is that net net के वाद आपसे बोला गया डैस मतलब यहाँ पर आपको जो answer है वो क्या है कि फिल करना है तो देखिए आपसे कह रहा है कि the condition for a body to be translatory motion equilibrium is that net acting on the body अब आपको देखिए option दिया गया है जो first वाले option आपको यह दिये गए इनमें आप देखो कौन सा apply होगा अब net torque apply होगा तो अब बेसी वात है कि यहाँ पर जो applicable term है वो आपका force तरहा है तो net force acting on the body is zero and condition for a body to be in rotational motion अब देखिए आपको पता है अगर rotational motion की बात करेगा तो फिर यहाँ पर कौन से टर्म है तो यहाँ पर आगा net torque तो जो आपका force पहले हो गया और उसके बाद आपका torque हो गया तो जो आपका answer हो जाएगा force, torque हो जाएगा तो जो आपका answer correct हो जाएगा वो आपका हो जाएगा force, torque इस तरीके से आप इन four questions के answers कर सकते हैं अब हम देख लेते हैं next question, question number five, question number five है आपका centipetal force is a dash force, centipetal force हो कैसा force होता है, पहले के वाल आपको देखिए क्या करना, जब भी इस type के जो भी question हो, उसमें पहले आप क्या करें, इतना part करें, मालब पहला part करें, उसके वाला दूसरे part पे जाएग, तो आप से कहा centipetal force is a dash force, अब यह जो आपके option दिये गए हैं शुरूबात वाले, इनको आपको गिल्स चेक करना है, तो scientific force कैसा होता है, real होता है या फिर imaginary होता है, यो कि सभी में real imaginary दिया गया, तो आपको पता है कि यह कैसा force होता है, यह आपका real force होता है, फिर आगे आप से कह रहा है, end scientific force is a dash force तो यह कैसा होता है, यह आपका imaginary force होता है, तो जो आपका answer हो जाएगा, वो real, imaginary हो जाएगा, तो आपका option number a में क्या है, दिया गया है, तो यह आपका correct answer हो जाएगा, अब हम देख लेते हैं next question को, question number 6, question number 6 के रहा है, SI unit of force is, SI unit पूच रहा है, फोर्स का क्या होगा, तो अब बिस सिवात की answer क्या होगा, यहाँ पर, newton होगा, मलब जो force का SI unit होगा, वो आपका newton होगा, and it is a dash quantity, कैसा quantity होगा, यह आपका vector quantity होगा, तो आप देख लोगा, किसमे answer होगा, newton, फिर शकर vector, तो newton vector द question number 7, तो देखिए question number 7 में अगर हम आते हैं, तो question कह रहा है, tightening effect of a force acting on a body about an axis is called, simple words में आप से कहा है, tightening effect जो किसी axis के about होगा, तो उसको आप क्या कहोगा, और बिस सिवात उसको आप movement of force कहते हैं, जिसको आप torque के name से जानते हैं, तो आप देखिए, यहाँ पर movement of force भी लिखा है तो यह दोनों आपके क्या correct option है, यह दोनों अगर आपके correct option है, तो देखिए किस में आपके दोनों option है, तो यह आपका last वाला option है, बोत a and b, यह आपका क्या right answer हो जाएगा, तो जो आपका right answer है, वो option number d है, अब हम देख लेते हैं, next question, question number 8, तो देखिए question number 8 कह रहा है, which principle governs this balance, which principle governs this balance, तो बच्चों इसको आपको ध्यान रखना है कि यह question आपको नहीं करना है, यह question आपको देखिए क्यों नहीं करना है, क्योंकि जो question था, actually, case study वाला question है, तो उससे क्या आपका लिया गया है, तो case study यहाँ पर दी नहीं गई है, उस जाएसे यह question आपका है, नहीं the nut, मलब अगर आप एक nut को open करना चाहते हो, तो कैसा आपको moment of force चाहिए, तो आपसे कहरा है, force applied into length of the lever, मलब एक तरही के साब कह सकते हैं, जो आपका torque होता है, वो आपका क्या होता है, वो आपका force into distance, तो इसमें जो आपका force होगा, और जो length होगा, इसका जो product होगा, इसके क्या हो जाएगा, equivalent हो जाएगा, तो जो आपका answer है, वो option number A हो जाएगा, और other option में आप जाएगे, तो आपसे देखें, यहाँ पर divide लेखा हुआ है, यहाँ पर divide लेखा हुआ है, तो यह दोनों already cut जाएगे, और none of these तो फिर हो गई नि, तो इसलिए जो आपका answer है, वो option number A हो जाएगा, अब देख लेते हैं, question number 10, question number 10 कह रहा है, extra unit of movement of force is, आपको पता है कि जो moment of force होता है, तो आपका कहते हैं, torque होता है, वो आपका होता है, f into d, और अगर ऐसा unit की बात कर रहे हैं, तो f newton होता है, d meter होता है, तो answer हो जाता है, newton meter, तो option number V, newton meter यह आपका correct answer हो तो देखे, question number 11, आपसे कहा है, center of gravity of the rectangular lamina is, मनला जो center of gravity है, rectangular lamina का, वो कैसा होगा, तो आपको बताया था कि जो rectangular lamina आपका होता है, तो rectangular lamina में basically क्या होता है, जो आपके diagonal होते हैं, उनका intersection point होता है, वो आपका center of gravity को represent करता है, तो देखे, कहाँ पर लेका intersection point of diagonal, तो देखे, आप देख सकते हैं, जो intersection point of diagonal यह आपका option number V में क्या है, दिया हुआ है, तो यह जो आपका option B है, यह आपका correct answer हो जाएगा, अब हम देख लेते हैं, next question को, question number 12, तो देखे, question number 12 आपसे कह रहा है, center of gravity of the triangular lamina is, at any corner, at point of intersection of median, तो आपको मैंने बताया था कि अगर आप triangular lamina की बा है, center of gravity को, तो जो आपका correct answer हो जाएगा, वो हो जाएगा, at the point of intersection of medians, अब देख लेते हैं, 13 number question, तो देखे, 13 number question आपसे कह रहा है, work done via force acting on an object is equal to, मनला जो work done है, वो किसके equal है, तो आपको पता होता है कि जो work done होता है, वो f into d होता है, देखे, उसी according कोई option match करेगा, अब देखे, multiplied यहां लिखा है, multiplied यहां लिखा है, divide यहां लिखा है, तो यह कट गया answer, यहां पर आपका divide लिखा है, यह भी कट गया, अब मचे दो, इन में से आप देखो कौन सा हो जाएगा, magnitude of force, magnitude of force, by displacement in the direction of force, और यहां पर दियागा, displacement in the direction perpendicular to force, तो देखे, जो direction जिसमें होता है, मतलब displacement of force के direction में होता है, तो उसको आप बोलते है, work done, तो जो answer हो जाएगा, वो आपका option number A हो जाएगा, तो इस तरीके से आप अ दिख लेते हैं, next question, अब आपका next question है, question number 14, तो यह question number 14 देखे, आप से क्या कह रहा है, आप से कह रहा है, work has, neither magnitude nor direction, only direction, no magnitude, only magnitude, no direction, what direction and magnitude, अब देखे, आपको पता है, वग डन कैसा quantity होता है, work done आपका होता है, scalar quantity, कैसा quantity होता है, आपका scalar quantity होता है, मतलब इसमें कोई भी direction नह कौन कौन सा case हो सकता है, और देखे, magnitude के साथ में आप से यह कह रहा है, कि क्या work में magnitude भी नहीं होगा, तो आपको पता है, जब आप answer को भी पढ़ते हैं, तो आप कहते हैं, कि भाई, दस जूल जो वगड़न है, वो आपका क्या है, हुआ है, आपने ऐसा कई वार बोला होग तो only magnitude होगा, और direction नहीं होगा, तो जो आपका देखे, यहां लेखा, only magnitude, no direction, तो यह जो आपका option number C है, वो आपका क्या correct हो जाएगा, अब हम देख लेते हैं, next question, question number 15, तो देख, question number 15 देखे, आपसे क्या कह रहा है, question number 15 कह रहा है, आप force of 5 Newton acting on object, मतलब जो आपका force दिया गया है, 5 Newton का, यह आपका apply किया जा रहा है, किसी भी object पर, अब आगे आपसे कह रहा है, कि जो body है, वो displaced हो रही है, 2 meter, in the direction of force, तो work done आप बताओ, तो देखे, आपको बताया है that कि बाई, जो work done होता है, वो force into displacement, जो work done आपका होता है, वो force into displacement, तो देखे, work done का formula लगा दो बस, जब वक्डन का फॉर्मॉला लगाओगे एफ इंटू डी इसको आप अपको दिया गया है फाइव डी आपको दिया गया है टू मैल्टिप्लाई करेंगे तो आपका एगा टैन और यह किसमें जूल में तो आंसर दिली टैन जूल हो जाएगा तो इस तरीके से आप यह सेब्सक्राइब हो तो यह तूस हमउन pare s overall उत लोग होता वह इजिए आपका वोता यह चूल में होता है तो वर्क आपका वाट में से स्वॉल ने ज्यूल होता है था एग जूल होता है दो आपका पांव जोनी बिकासर्दीघ हो ज्याव प्रत्की टाकर correct answer हो जाएगा वह आपका option number D sorry C हो जाएगा तो इस तरीके से जो आपको आपको यह आंसर दिये गए हैं जो option दिये गए इन में से किसमें आपके potential energy होगा falling coconut में होगा इस ट्रेश डिवो में होगा running car में होगा या फिर flying aircraft में होगा तो इस तरीके साथ 17 कर सकते हैं अब हम आते हैं next question question number 18 पर अब हम देख लेते हैं next question question number 18 को तो दीए question number 18 आप से कह रहा है what should be the angle between force and displacement to get minimum and maximum work मतलब आपको minimum और maximum works चाहिए तो फिर जो आपका what should be the angle तो आपका जो angle है वो क्या होना चाहिए मतलब angle की आप value अगर आपको जो work done है वो minimum चाहिए और आपको maximum चाहिए तो work done आपका क्या होने वाला है sorry आपका angle क्या होने वाला है तो देखिए आपको जो work चाहिए maximum तो आप work का formula लगाए fd cos theta अब आपको पता होना चाहिए वही जब theta की value 0 होगी जब theta क्या होगा 0 होगा तो यहाँ पर जो work done होगा वो क्या होगा maximum होगा और जब theta क्या है आपका 90 degree होगा तो यह work done आपका क्या है minimum होगा क्यों होगा क्योंकि cos 0 की जो value होती है वो आपकी 1 होती है और जो आपकी cos 90 की value होती है वो आपकी 0 होती है जब cos 90 0 होगा तो work done भी आपका 0 हो जाएगा इस case में जो work done होगा वो आपका जो इस case में जो work done होगा 90 वाले case में यहाँ पर जो work done है वो आपका 0 हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जो work done है वो आपका maximum हो जाएगा तो इसलिए जो आपका theta 0 के case में work done maximum होगा तो आपसे पहरे minimum कहा था फिर maximum कहा था तो देखे minimum कब हो रहा है जब angle आपका 90 degree है तो देखे पहले 90 किसमें देखे इसमें और maximum कब होगा जब angle 0 होगा तो बाद में आपको दिया गया 0 तो जो आपका correct answer हो जाएगा वह आपका option number A हो जाएगा इस तरीके से आप question कर सकते हैं इस ट्राइब की जो question होते हैं यह आपके important होते इनको आप ध्यान रखेएगा अब हम आते हैं next question पर question number 19 पर देखे next question है आपका relation between kinetic energy and momentum of a moving body is तो देखे आपको होता है जो पी square होता है वो आपका 2m के होता है जो पी square होता है वो आपका 2m के होता है और इसी पीज़िए को आप लिखते है रूट के अंदर 2m के तो जो आपका answer देखे कौन सर मैच कर रहा है यह आपका लिखाए पी power 2 equal to 2m के तो यह जो आपका answer है वी वाला वो आपका करेक्ट हो जाएगा अब हम देख लेते हैं next question question number 20 तो देखे question number 20 आप से देखे क्या कह रहा है question number 20 आप से कह रहा है horse power is a unit of तो देखे आपको मैंने बताया था कि जो horse power होता है वो किसका unit होता ह है वो power का unit होता है तो जो answer हो जाएगा वो आपका option number D power हो जाएगा अब देखे लेते हैं next question को question number 21 तो देखे 21 question देखे आप से कह रहा है which of the falling relation is true मतलब कौन सा relation आपका क्या true है यह आपको उताना है पहला उसन आपको दिया गया power equal to f into v तो आपको मैंने बताया था कि जो power होता है वो आपका f into v होता है तो यह जो आपका option है वो आपका सरी हो जाएगा फिर बाकी का आपको पता है यह force into displacement यह गलत होता है work into time यह होता है पाबर के आपने दो ही formula पड़े हुए एक तो w upon t पड़ा हुआ है और दूसरा आपने f into v पड़ा हुआ है तो f into v के according यह जो आपका option number यह वो आपका करेक्ट हो जाएगा अब हम देख लेते है question number 22 तो देखे question number 22 आपसे कह रहा है energy stored in the core of earth is cold जो energy core में आपकी होगी वो किस टाइप थर्मल होगा magnetic होगा जियो थर्मल होगा या फिर आपका hydro होगा तो देखे यह जो आपका question है यह question आपका कई वार exam में आता है और जो आपका जो work power energy वारा chapter है उसमें यह question है वो आपका last में जो आपको term दिये गए तर टाइप सॉफ एनरजी जो आपका दिय question आपके लिए क्या काफी ज्यादा important है तो आपको इसको क्या है आसानी से करना है तो अब आपको करेंगे पर चॉइशका होना चाहिए जो आपने जो डेफिनेशन होगी उनको प्रोपरी किया होगा अगर डेफिनेशन नहीं किया होगा तो फिर इसका answer आपका आसानी से नह से आपको अंसरस वगेरा करने है अब दिख लेते हैं नेक्स कुश्चन कुश्चन नमबर 23 तो यह 23 आप से कहा रहा है रिलेशन बिट्वीन SI and CJ CJS unit of work age मतलब SI और CJS unit में क्या आपका रिलेशन होने वाला है तो देखिए आपको पता हों चाहिए कि भाई जो वन जूल होता है वो आपका 10-7 अर्ग होता है तो बस आप देखिए कौन से मेच कर रहा है तो यह आपका जो औस नमबर यह आपका क्या राइट आंसर हो जाएगा तो आपको पता है कि जूल किसका यूनिट होता है जूल आपका एनरजी और आपका वर्क का यूनिट होता है तो आपका जो option A और B है वो आपके करेक्ट हो जाएगा तो देखें बोथ A और B आपका क्या राइट आंसर हो जाएगा अब देख लेते हैं next question question number 26 देखें 26 आपसे कह रहा है यूनिट यूनिट इफ विलोस्टी रेशियो और मेकेनकल एडवांटेज देखें यहाँ पर आपका होगा unit of विलोस्टी रेशियो और मेकेनकल एडवांटेज तो देखें आपको मैंने बताया था कि वही जो unit इनकी होती है यह आपके दो टर्मेंसे हैं मेकेनकल एडवांटेज और आपका विलोस्टी रेशियो इन दोनों का unit नहीं होता है यह आपकी dimension less quantity होती है तो जो आपका answer हो जाएगा वो आपको option number D हो जाएगा तो ध्यान रखेंगे इन दोनों quantity का MA और विया का कोई भी unit नहीं होता है अब देख लेते हैं question number 27 तो यह 27 आपसे कहा रहा relationship among mechanical advantage, velocity ratio and efficiency is efficiency equal to mechanical advantage upon velocity ratio तो देखेंगे आपको मैंने बताया था कि VR होता है तो इसके according जो आपका answer हो जाएगा वो आपका हो जाएगा efficiency equal to mechanical advantage upon velocity ratio तो यह आपका correct answer हो जाएगा अब हम देख लेते हैं question number 28 तो यह 28 question number आपसे देखेंगे क्या कह रहा है question number 28 आपसे कह रहा है 28 आपसे कह रहा है for an ideal single fixed pulley मतलब ideal single fixed pulley के लिए क्या होगा MA VR तो देखिए मैंने आपको बताया था कि अगर हम ideal single fixed pulley की बात करेंगे तो इसमें जो आपका MA और VR होता है इसमें जो आपका MA और VR होता है यह आपका one होता है दोनों quantity दियान रखेंगे जो MA और VR है यह दोनों one होगा कब बनोगा अगर हम single fixed pulley की आपसे क्या कर रहे है बात कर रहे है और अगर इसी जगे अगर movable pulley आ जाएगा suppose को यहाँ पर movable term आ जाता है अगर movable हो जाएगा आपका तो फिर जो आपका MA and VR है जो आपका MA और VR है इसकी value आपके क्या है 2 हो जाएगी तो इस question के according जो इसका answer है वो one one हो जाएगा तो option number 20 का correct answer हो जाएगा अब हम देख लिते हैं question number 29 तो इस 29 में आपसे कहा रहा है for an ideal single movable pulley तो अभी यह भी मैंने आपको बता है कि है single movable pulley की बात कर रहा है तो MA VR आपका 2 होगा तो यह जो आपको option number C है यह आपका क्या correct answer हो जाएगा अब देख लिते हैं next question question number 30 को तो इस question number 30 आपसे कहा रहा है single fixed pulley is used मतलब जो single fixed pulley इसका use कहां करते हैं to have more mechanical advantage to have more velocity ratio to achieve more efficiency या फिर to change the direction of effort to be applied तो देखिए ध्यान रखेंगे अब single fixed pulley की आप बात कर रहे हूँ तो इसका जो use होगा वो आपका होगा to change the direction of effort to be applied तो जो direction होगा effort का उसको change करने के लिए इसका use क्या है किया जाएगा अब हम देख लेते हैं next question question number 31 तो देखिए question number 31 इवन देखिए आपसे क्या कह रहा है उसको आप देखिए तो देखिए जो आपका question है वो आपसे कह रहा है efficiency of a single movable pulley is not hundred percent due to मतलब जो efficiency है वो hundred percent नहीं है क्यों नहीं है तो देखिए इसके पी जो responsible factor होते हैं वो आपके होते हैं fraction और जो भी आपका string का weight है वो आपके responsible factor होते हैं तो जो fraction हो गया जो weight of the string हो गया यह आपके responsible factor होंगे जिस कार्ट से hundred percent efficiency नहीं होता है तो जो आपका correct answer हो जाएगा वो बोत A and V हो जाएगा अब दिख लेते हैं next question question number 32 यह question 32 आपसे कह रहा है when a machine is used as a force multiplier दीगे आपसे कह रहा है अगर force multiplier की तरह machine को use करना है तो जो जो load की value होगी जो आपकी load की value होगी वो effort से क्या होने वाली है जादा होने वाली है ध्यान रखेंगे तो जो आपका correct answer हो जाएगा वो आपका load greater than effort आपका क्या हो जाएगा और अगर suppose करो यही question होता अगर यहां होता speed multiplier अगर यहां पर होता आपका speed multiplier तो फिर उस case में effort की value क्या है greater हो जाती है आपसे load से तो यह चीज़ आप ध्यान रखेंगे अगर speed multiplier हो जाएगा तो effect greater हो जाएगा आपका load से यह important questions को आप ध्यान रखेंगे अब देख लेते हैं next question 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 number 33 तो इसको आप try करिए क्या question है तो यह सबसे easy question जिसको आप क्या बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो देखिए आपसे question कहा रहा है for an ideal machine मतलब एक ideal machine की बात कर रहा है तो भाई देखिए ideal के case में और कोई जानता है कि जितना input हो जितना आपका input हो उत्रहीं आपका output हो बस answer हो जाता है तो answer क्या हो जाएगा input equal to output तो यह आपका क्या correct answer हो जाएगा अब देख लेते हैं next question question number 34 question number 34 आपसे कह रहा है speed of light in vacuum is अरे यह सब को पता होता है कि जो speed होती है वो आपकी 3 into 10 power 8 meter per second होती है इसको ध्यान रखेंगे और यह ध्यान रखेंगे यह पिलस में होता है पिलस में माइनस में नहीं होता है तो देखें कौनसा option match है तो यह आपका match कर रहा है option number a 3 into 10 power 8 meter per second अब देखेंगे नेक्स question question number 35 question number 35 अब से कह रहा है when light ray travels from dancer to rarer मतलब एक light ray जो आपकी dancer से rarer में जा रही है तो फिर क्या होगा i equal होगा rk, i greater होगा या फिर i less होगा r से या i r का product 0 होगा क्या होने वाला है तो देखेंगे आपको क्या करना है आपसे क्या dancer से rarer में जाना है और ray of light आपकी क्या है dancer से rarer में जा रही है तो देखेंगे आप पहले ray incident कराते है इस point पर incident होती है तो यहां से हम क्या करेंगे आपका normal बनाएंगे यह आपका बनादी है normal अब normal बनाने के बाद यह ray of light काया से सीधा जाना चाहिए था यह आपको पता है यह angle i होता है और यह angle आपका r होता है तो यह angle आपका r होता है तो यहां पर आपको दिख रहा है कि जो i है वो r से small है तो जो आपका correct answer हो जाएगा i less than r कब जब dancer से rarer में जाएगी अब देखिए इसी टाप से अगर इसके साथ दूसरा question आएगा तो question कैसे change होगा आप से काएगा ray आपकी rarer से dancer में जा रही है यह आपकी rarer से dancer में जाए तो i और r में क्या relation होगा तो इसमें फिर आपका जो i होगा वो r से greater हो जाएगा तो देखिए जो भी possible conditions हो सकती है उन conditions के according आपको सारे answer क्या करनी है अब हम देख लिते है question number 36 देखिए question number 36 आप से कह रहा है अब जाए जो आपकी कैसे गिर रही है वह आपकी नौर्मली गिर देखिए आपको मैंने बताया था कि वह आपकी परपेंडूकुला इसलिचीडेंट और यहां पर सीधा प्रकार आप क्या हो जाता है और यहां पर सीधा पास हुआता है आपका जेरो जाता है और और क्या टो यही ऐख रहा है तो यह किसमें ब्लाइब से आपका टो यह आपका क्या है इसको अप ध्यान रखेंगे अब देख लेते हैं question number 37 question number 37 आपसे कह रहा है absolute refractive index of a transparent medium is always मतलब जो absolute refractive index है वो क्या होगा smaller than 1 होगा, greater than 1 होगा lies between 0 and 1 होगा या फुरी negative होगा तो देखिए बच्चो ये जो question है एक question में आपको क्या है question number 37 ये करने के लिए homework में दे रहा हूँ इसका आप सभी लोग क्या है option बताएगे, यदि आपको लगता है a सही है तो आप लिखेंगे 37 अगर आपको लगता है v सही है तो आप 37 b लिखेंगे, अगर आपको लगता है c सही है तो 37 c लिखेंगे अगर आपको लगता है कि d सही है जो आपको correct answer देने हैं तो देखते हैं कितने लोग इसका सही answer देते हैं अब करते हैं लोग नेक्स कुछिटन पर तरिके नेक्स कुछिटन कुछिटन नमबर 38 तरिके 38 आपसे कह रहा है इफ एफ एफ्सुलिट रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ आप मीडियम इस बन पॉंट फाइब मलब जो और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दिया गया वह बन पॉंट फैब दिया गया देन ब्लॉट्टी ऑफ लाइट इंडट मीडियम इज तो जो ब्लॉट्टी ऑफ लाइट है उस मीडियम में वो क्या होने बाली है तो दीखिए अगर हम बात करते हैं कि रिफ् ब्लॉट्टी ऑफ मेडियम ब्लॉट्टी ट्रीट टन पावर एट क्या होता है आपका थे इंटू टैन पावर एट जिसको आप लिखेंगे रिफ्रे इंटू टेन पावर 8 और अपॉन में आप लिखेंगे बैम क्यों कि वी हापको फइंड करना है इधर आपको जाएगा 1 1.5 तो जो Vm की value आपकी आजाएगी तो Vm आपका आजाएगा 3 into 10 power 8 upon में 1.5 और 1.5 को आप लिख सकते हैं 2 3 by 2 तो इसको मैं raise करके क्या कर देता हूं 3 by 2 लिख देता हूं मतलब 3 नीचे आजाएगा 3 नीचे आजाएगा और 2 उपर चला जाएगा 3 by 2 3 से 3 cancel हो गया तो जो आप 2 into 10 power 8 2 into 10 power 8 meter per second तो यह आपका क्या correct answer हो जाएगा तो देखिए किस में आपको option match कर रहा है तो जो आपका option match कर रहा है वो आपका match कर रहा है option number V 2 into 10 power 8 यह आपका क्या correct answer हो जाएगा अब देख लेते हैं question number 39 तो देखिए 39 आप से कहा रहा है light passes from one medium to another undeviated band मलब लाइट रेक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही हो और उसमें deviation नहीं होने वाला है तो किस condition में नहीं होने वाला है तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जो ray of light है अगर नॉर्मली incident करती है जैसे आपका medium है यह आपका कोई surface है जैसे हम ले लेते हैं यह आपका कोई surface है अब ray of light क्या आपकी vertically fall कर रही है तो फिर आपकी क्या है इसमें कोई भी deviation नहीं होगा तो यहां क्या हो था आई 0 था आट 0 था और यह condition कब आ रहे थी जब यह दोनों condition आपकी आप फॉलो कर रही थी तो देखिए जीरो यह follow कर रहा है बिल्कुल यह आपका correct हो सकता है आगे कराए refractive indices indices और both media are same तो एक एक condition यह भी मैंने आपको आया था कि जो आपकी जो ray of light pass होती है वो आपका सीधा कब pass हो सकती है एक condition तो थी कि भाई यह कै नॉर्मली incident करें और दूसरी condition थी कि भाई अगर medium दोन तरब सेम होता है अगर medium दोन तरब सेम होता है तो भी ray of light क्या है आपका सीधा pass हो जाएगा कोई भी इसमें deviation नहीं होगा यह भी figure हो सकता है तो इस case के according यह भी आपका सही है तो जो आपका right answer हो जाएगा वो A and V हो जाएगा तो यह जो आपका option number D है उसमें आपका A and V क्या दोनों से from Eden to rare aspirations मतलब Ray of light का cu dancer में जाती है तो amplitude में क्या होने वाला यह आपको होता नहीं फिर आपके आप से कहा रहा है जिलियो इप cheer coming for the locations gw ऑनने वाला तो आप ध्यान रखेंगे जब Ray of light dancer मैं आती है सब्सक्राइब तो फिर आपका जो होता है वह आपका डिक्रीज कर जाता है तो ध्यार रखेंगे कि आपकी डिक्रीज कर जाएगा और अगर यह आपका सब्सक्राइब तो यह आपका डिक्रीज हो जाएगा अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेशन नंबर 41 तो एक क्वेशन में आप से कहा रहा है ड्यू तो रिफ्रेक्शन ऑफ लाइट थ्रूआ ग्लास ब्लॉक मला जो रिफ्रेक्शन हो रहा है वह आपका ग्लास ब्लॉक के तो यह आपकी चार चोइस दी गई है अब इन चार चोइस में से कोई भी एक चोईस अपकी क्या करेक्ट होने वाली है अब कोईशन माय कि यह बना हुआ है कि इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा तो यह कि एक मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ उस ट्रिक को आप मानके चली कि कुछ कोईशन में फॉलो करेगा वट जरूरी नहीं कि 100% करे तो मैं आपको एक ट्रिक यह बता रहा हूँ जिस में आपका all लगाओ all of these जिस option में आपका all of these लगाओ आप मानके चली कि 99% chances है कि वही आंसर होगा बट ध्यान रखेंगा कि ऐसा होना कोई compulsory नहीं है बट अगर हम इसमें आते हैं तो इसमें अगर हम all of these लगा दें इस ट्रिक के माध्यम से तो यह answer बिलकुल correct है बिलकुल लगाओ तो आपको तुक्का मारना हो तो तुक्का मार देना all of these वाला तो आप मानके चली कि सही होना चाहिए बट 100% guarantee नहीं है अब आते हैं नेक्स्ट कुश्चन पर कुश्चन नंबर 42 कुश्चन नंबर 42 आपका which of the following has the highest refractive index किसमें refractive index आपका highest होता है तो जो जितना ज्यादा हाड होता है तो जो आपका diamond है इसको आपका पता हुआ कि इसकी कर्टिंग वगेरा हो है बहुत ज्यादा tough होता है तो इसका refractive index है वो क्या होगा highest होगा तो आपका जो option A है diamond यह 43 पर तो इसके 43 आपसे कह रहा है air bubble in glass block when from above appears to be raised due to मतलब अगर आपका जो बवल है वो आपका उपर उठा हुआ दिखता है ऐसा क्यों लगता है आपको और बहुत सी बात है कि अगर आप water की बात कर रहा हो तो इसका reason क्या है आपका reflection तो reflection of light देखिए इसमें आपका दिया ग सर हो जाएगा अब आते question number 44 पर question number 44 आपसे कह रहा है when light travels from dancer to rarer मतलब जब की light है वो dancer से rarer medium में जा रही है if the angle of incidence equal to critical angle मतलब i आपका c के equal है और ray of light आपकी dancer से rarer में जा रही है तो आपसे कह रहा है क्या होने वाला है आपसे कह रहा है then angle of reflection is तो angle of reflection आपको उता रहा है तो यह condition कौन सी हो रही है यह आपके critical angle की condition हो रही है इस तरीके से आपने की diagram बनाया होगा यह आपका normal को represent करता है यह आपकी surface को represent करता है यह आपका dancer medium होता है यह आपका rarer medium होता है रही आपकी जाती है और यह आपकी रही इदर आ जाती है तो आपका r90 होता है कब होता है जब i की value c के equal होती है जब i और c equal होता है तो आपका r90 होता है तो angle of reflection आपसे पूचा क्या हो जाए तो आपका answer क्या हो जाए आर कोशन नमबर 45 आपके सामने आ चुका है आपसे कहरा है किट कल एंगिल फॉल्द अग्लास एयर मेडिया पेर इज मतलब जो आपका ग्लास एयर का मेडिया पेर होगा उसमें क्या होने वाला किट कल एंगे तो आपको मैंने बताया था कि वही इसमें आपको लाइन करना जो 42 ड 26 26 आपका होता है आपका होता ए फ लैम्डा की वी होता है आपका मतलब आपका स्पिद ऑफ लाईट और लेम्डा होता है आपका प्लायट स्पिड वितirdi होगी अगे मीलिस से ग्रेक्ट चाहट होगा तो अगर यह सोगी तो कहने आप्सक्त का ज्यादा होता है यह इंग होंगा याक उस्पीट QC से आप question को कर सकते हैं अब आते हैं next question no.47 पर tom question no.47 आप से कह रहा है बाश और रेफ्रेक्शन थो आप पेज में दाद डाइवीएसन ओफ रेड लाइट इज वर्फरेक्शन में जो आपका वो रेड लाइट का वो कैसा होने वाला है आपको पता है जो रेड लाइट का डेविएशन होता है वो सबसे कम होता है मैंने आपको बताया था कि जो रेड लाइट होती है उसका यूज करते हैं डेंजर सिगनल्स में क्यों करते हैं डेंजर सिगनल्स में क्योंकि इसका जो ड अंसर होगा वह होगा जिसमें deviation सबसे कम होगा देखिए किसमें कह रहा है less the deviation आपसे कह रहा है greater than deviation of violet depends on the shape of the place equal to the deviation of violet light तो देखिए इसका deviation मैंने आपको बता है कि रेड़ लाइक के कम होता है तो यह कम बाला किसमें है less than the deviation of वाइड़ेड लाइट तो जो आपका ऑंसर नम्बर वी हो जाएगा तो यह आपको ध्यान लगता है जो कार्यक्ट आंसर है उएक मूर्स और नमबर 4 47 सुरी कुश्चन नमबर 48 तो देखते हैं कि अब दीखिए नेक्स्ट कुश्चन नमबर 48 तो एक गुश्चन नमबर 48 देखें आपका क्या है कुश्चन नमबर 48 तो आपको पता होना चाहिए यूवी की अगर आप बात करते हो तो यूवी में क्या होता है विटामिन डी होता है तो यूवी लाइट इसका क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा अब देख लेते हैं नेक्स्ट कुश्चन नमबर 49 तो आप से कह रहा है विछ आप दी फॉलिएंग डेज इस यूजज़ फॉर नाइट फो डोग्राफि तो आपको ध्यान रखना है कि जो आयार रेडियर्ट होता है इसको इसको एंफरेड कहते हैं वह आपका नाइट फोटोग्राफी में यूज़ होता है तो आपका आंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा इंफरा रेड तो यह आप ध्यान रखेंगे यह कुर्शन काफी इंपोर्टेंट है कई वार आपके एक्जाम में क्या पूछा जा सकता है अब आते हैं नेक्स कुर्शन कुर्शन जो अपियर होता इसको कहते हैं apparent depth तो देखिए जो आपका answer होगा वो देखिए कैसे निकालेंगे आप आप निकालेंगे जो आपका mu की value होगा वो आपका होगा real depth upon apparent depth मू की वेलु आपको देए गए है 1.35 1.35 equal to Real depth आपसे काह कह deth दो हमना आपको Real depth बताना है तो Real depth आप यहाँ लिखो upon apparent depth apparent depth आपसे कह रहा है 1 meter यहाँ लिखो तो जो आपका Real depth हो जाएगा वे आपका 1.35 in to 1 हो जाएगा यह आपका आजएगा 1.35 अब सर नमबर ये आपका क्या गार्यांसर हो जाएगा अब देखते हैं पूस्टर्पिंज बैस अब सी फीफ्टीवाण तो सुट जिस पर्टे़न फैप्टीवण पर अपना आते हैं किस्टेव अपना ड़ी motor पता भीक्न मसी होती हैंIR मीडियम से होती है तो जो आपका कर्क्रस हो जाएगा वह आपका जाएगा ऐसन नमबर वी मीडियम अब आते हैं apologize और थे चाले आपसे कहा रहा हैसे साउंड इस सफ सोह के खानि करें खल्माि sound होता है यह आपका एक mechanical wave होता है तो आपका जो answer हो जाएगा वह आपका option number यह हो जाएगा अब आते हैं next question question number 53 तो इक question 53 आप से कह रहा है है how how the speed of sound changes when we go from solid to gases medium मतलब जो आपकी speed of sound है वो कैसे change होती है जब आप solid से gas में आने वाले हो तो यह value आपकी क्या करती है decrease करती है तो यह question आप ध्यान रखेगा यह question थोड़ा important है आपके लिए अगर आपकी जो sound है वो change हो रही है जो sound है उसकी speed change हो रही है और solid से gas में जा रही है तो यह आपका क्या हो है डिक की जाएगा तो आपको option number c आपका क्या correct हो जाएगा अब आते हैं नेक्स question पर question number 54 पर देखे next question आपका आ चुका है question number 54 तो देखे 54 देखे आपका कैसे करेंगे आपसे कहा रहा है आर दा लॉज ओफ reflection of light followed by sound क्या जो आपके लॉज होते हैं reflection के क्या वो sound पर भी एप्लिकेवल है या फिर नहीं है तो भई यह sound के लिए अप्लिकेवल होते हैं तो भई इसका answer yes होगा तो option A आपका क्या है correct हो जाएगा अब आते हैं कितने second में जाता है तो जान रखेंगे कि इसको जाने के लिए समय लगता है वह लगता है 1 बाइट 10 सेकेंड बन बाइट 10 सेकेंड जिसको आप कहते हैं 0.1 तो यह जो आपका answer है वह correct होगा पॉइंट 1 सेकेंड तो option नंबर यह आपका क्या correct हो जाएगा अब आते हैं next question देख, question में 56 आपसे कह रहा है थोड़ा इसको set कर लेते हैं पहले उसके बाद हम आपको होता है question number 56 तो यह question number 56 दिख लेते हैं आपसे कह रहा है to hear a distance echo sorry to hear a distinct echo distinct मलब होता है अलग मलब अगर आपको echo सुनना है the time interval between original sound and reflected one must at least मतलब अगर आपको echo सुनना है तो जो आपका original sound है और जो reflected sound है उसमें कितना time interval का difference होना चाहिए तो भई जो difference होना चाहिए वो आपको यह one by ten second जिसको आप point one second के name से भी जानते हैं तो जो आपको correct answer हो जाएगा वो आपको आपको point one second option number C तो यह आपका correct answer हो जाएगा अब आते हैं question number 57 पर तो देखिए 57 देखिए आपसे क्या कह रहा है आपसे कह रहा है तो यह question आपका repeat हो गया है next question पर हम आते है आपसे कह रहा है the rolling of thunder is due to मलब जो rolling होता है thunder का वो क्यों होता है जो thunder का rolling उसका क्या region है आपसे क्या successive reflection होता है transmission होता है change होता है या फिर none of these होता है तो आपको ध्यान रखना है जो successive reflection होता है sound के अंदर जो sound के अंदर आपका successive reflection होता है उसकी वज़े से आपका क्या है rolling होता है thunder का तो जो आपका option number A है वो आपका correct answer हो जाएगा अब आते है next question question number 59 पर तो देखे question number 59 आपसे कह रहा है the audible range of sound for human being is मतलब human being के लिए आपकी जो sound होता हो audible sound वो क्या होता है तो देखिए आपको बताया था कि 20 hertz से 20 hertz to 20,000 hertz ये आपका range होता है audible sound का तो जो आपका answer हो जाएगा वो option number भी हो जाएगा 20 to 20,000 hertz अब आते है next question question number 59 पर तो देखिए 60 कह रहा है आपसे the acronym sonar stands for तो ये आपको मैंने कहीं बता रहा है कि sound navigation and ranging तो देखिए sound navigation आपका होता है option number a में ये आपका क्या correct answer हो जाएगा अब आते है next question question number 61 पर तो देखिए 61 आपसे देखिए क्या कह रहा है 60 आपसे कह रहा है इस टेखिए इसको the sound of the sound of the patient heart rate reaches the doctors ear मतलब जो आपका सहतोस्कोप होता जब डॉंक्टर के बात जाते हैं जब डॉंक्टर चेक करता है आपकी हाट्वीट होती है वो कि कानों तब पहुँचती है किस कारण से कान तब पहुँचती है आप से कह रहा है रेक्री लिन्य पोगेशन की बज़े से एक को की बजए से या आपका सिंगा रिफ्लेक्शन की बज़े से तो देखे आप खुछ सोचके देखो जब सहत इसको पर अपने कानों में लगाते हैं तो हमको जो दिल की दढ़कन होती है वो बार-बार सुनाई देती है अगर कोई चीज़ आपको बार-बार सुनाई तो देखे आपका क्या है को सिस्टी टू है आपका बैट्स एंड पॉर्पोईजिस यूजिस दा फेनामन ऑप डैस एंड डैस वेप्स टू लोकेट देर फूड और प्रे तो देखे आप से कह रहा है कि यह क्यों हो रहा है तो देखे आपको पता है जो बेप्स सोनिक एक समय अल्टा सोनिक अब इसके बाद क्या रहा है कि बैट में कौन सा फ्रेमरान होता है एको का होता है तो आपको पता होंची कि वह उनको क्या एको सुनाई पड़ता बाहाँ आवाज आवास नहीं पड़ते जिसके कार्ड भांगने लगते हैं तो एको होता है तो देखिए इस question को को करना है क्यांकि मैंने आपसे काता कि मैं आपको एक से दो question जरूर दूँगा तो मैं आपको एक वह लेडि दे चुका हूँ पहले और यह सरी त्रिश्टी थी है यह question भी है इसका response आपको करना यह last question है तो इसका आथ बताएंगे तो अगर आपको एलगत लगता है तो आप 63 A कमेंट में डालेंगे वी लगता हूब करेक्ट आनसर बताओग अलए अब हम स्पर लेडिस्ट में जाना है आपको जाना महा मेराथान प्रेज्ट नाम में आपका फिजिक्स महा मैराथान च्रीज अब देखिये से नाम से प्रेस्ट में जाकर आप सबी वीडियो से देख सकते हैं और इसके अलाबर जो आपके MSU की questions की जो स्रीज़ वो अलग से है जिसमें आपका chapter wise question आपको अलग डाले गाए है तो उसका playlist का नाम है MSU की questions ICSE class 10 उसमें क्या है आपको chapter wise question मिलेंगे तो अगर आपको chapter wise देखना है तो वही chapter wise के लिए आपको इस playlist में आना है और सभी chapter wise question आपके देख सकते हैं और जो आपका महा मैरतन स्रीज है जिसमें आपके सिस्टी से अब अब कुछन कराए गए है वो आप देख सकते हैं इस playlist में physics महा मैरतन स्रीज आपके लिए अब देखिए नेक्स हम आते हैं नेक्स स्लाइड पर तो अच्छो यदि कोई आपको प्रॉलम हो रही है कुछ आप पूछना चाहते हैं तो देखिए आप क्या है comment box में अपनी प्रॉलम को डाल दिया करें comment box में डालने के बाद यदि आपकी जैसे लगता है अब को और भी कुछ प्रॉलम से जो आप नहीं पूछ पा रहे हैं तो आपको मैंने अपना क्या है number provide किया हुआ है जो आप क्या है उस नंबर पर contact कर सकते हैं तो यह number आपको मिलेगा हमारे Facebook पर आपको क्या करना होगा Facebook पर जाना होगा और Facebook पर जाने के बाद आपको फेस्वूक पेज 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 जैसे आप लाइक करेंगे तो लाइक करते ही आपके सामने नमबर अपेर हो जाएगा उस नमबर के मद्दम सब कॉंट्रेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज आपसे रिक्वे भाएंबर आपको सेमिस्टर फन्स के लिए करा डिया है बस यह आपके प्रेक्टिस कोषेंज चल लेए तो आप क्या करने प्लेडिस्ट में जाकर सेमिस्टर फर्स्ट के उल्ट वीडिव को देख सकते है कोई PROBLEM हाई आपकोंटेक्क करिए कमेंड लॉक्स में झाल झाल